डॉक्टर बाबासाहिब अमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी मित्रो डॉक्टर बाबासाहिब अमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना जियतुर मैं परिशर मा आवेला चैतन्य श्टूडियो मा प्रोफेसर योगेंद्र पारेक आप सवनु हार्दीक स्वाटत करो जो गुजराती साहित्य मा टूकी वार्ता साहित्य स्वरूप खुबज निवडेलू अन सम्रुद्ध साहित्य स्वरूप छे 1908 मा मलेली गुवालनी वार्ता पची आजे जियारे आपड़े वार्त करी रहा ची यह त्यारे तूकी वार्ता नूँ 101 मुवर्ष 406 मा आजे आपंड़े शुरेश जोशिने टीगडूं वार्ता विशेव वात कर वाना जी गहा સુરેજ જોશી નો વારતા સંગ્ર સૌથુ પેલો વારતા સંગ્ર સૌથુકে વાર્તા સંગ્ર સોથે પેલોં वार्ता लेवा मा आवी चे पच्छी पन विजाबे वार्ता संगर हो तेम ना चे अपी च न तत्र सुर्यो बाती सुरेज जोशी पासे प्रबल सर्जक्ता होवा चता लगभग 25 वरसना वार्ता लिखनना तेमना वर्षो मा तेमने मात्र 62 वार्ता हो आपी चे पण सामान्य भावक ने नवाई लागे पण अभ्यासुने सहज पन नवाई न लागे केम अटली प्रबल सर्जक्ता होवा चता तेमने अट्री ओची वार्ता हो के माती आवी गतो कोई पन विद्यार्थी ने काम आवे एवी चे एक भुमिका रूपे अपड़े जोई है तो गुरूप्रवेश वार्ता संग्र प्रगट थयो त्यारेज ए संग्रनी प्रस्तावनामा एम्नकल वार्ता विशेनी पोतेजी अपेक्षाओ राखी वार्ता स्वरूप विशेनी चे वार्ता के वी होवी जुजे ए समग्र प्रस्तावना एवस्तु दर्शावे चे के तेवो आपनी परंपरागत टूकी वार्ता थी जुदा पड़वा मते चे इ मतामन विश्व सहीत्यना अभ्यास्थी आवी चे पस्चिमनी वार्ताओना अभ्यास्थी आवी चे तेमने खुब सन्मान पुर्वक परंपरागत वार्ताओने जोई चे आपनी तियां कंचनलाल वासुदेव मेताथी शरू थेली टूकी वार्ता सर्जननी यात्रामा धुमकेतु अने द्विरेप जेवा प्रारंब कालीन बे उत्तम सर्जको मिल्या ती पची तरत बे उत्त पुदेश कर्ची तियां कंचनला रा सर्जननी समान तरें कभी सर्जको हे पंवारताओ लकिया सुद्रम ने ऊमाशंकर जोशी तेमना वार्ता करत वार्ता सर्जननी समान तर्ग तरत जयिता दलालमनेτό जयिंद खत्रेजिवा सर्जको मिल्या आ बदी वार्ता परंपरा ना अभ्यासु वेवा सुरेश जोशी तूकी वार्ता स्वरुप पासे जे अपेक्षार आखे चे विवेचक तरीके जे विभावना आपे चे विभावना ने अनुरूप तेमने वार्ताओ आपी तेमनी बदी ज वार्ताओ प्रयोक्षिल छे उन ठीग्णू वार्ता परमपरागत वार्ता साथे घनो बदो नाटो धरावेचे कथावस्तु पात्र परिवेश जे रित रचेच सुरेश जोशी ते थी आपने गुजराती साहीती ना विद्यारिती तरीके जे आतुनिक टूंकी वार्ताकार शुरेश जोशी ने जोईए ची तेना थी से जुदा पड़ता प्रम्परगत वार्ता साथे जता सुरेश जोशी नी आ वार्ता आपणे आजे मनिखो थिगडू वार्ता हुँ वार्ता ना पठन साथे साथे वार्ता विशेयक वात करतो रेश प्रथम वर्ष भीये ना विद्यार्थियोने अभियासमा आ वार्था ध्यान मा लिवानीचे तो अबने मानियें थिगडू वार्थानु पठन साथे साथे वार्था विशेहकवातो ने ध्यान पूरुवक शांबलीने इनने समिक्षात्मक द्रष्टि बिचंदूने केडव पोते इवार्ता पछी मुण वार्ता वांची रियाक्यान सामिणा पछी जोया पछी पोता निरीते मौलिक समिक्षा बुद्धी थी मौलिक लेखन शक्ति थी वार्ता विशे लखवानू छे अपने जिने गृहुक आरिया कई है तेवु कैक करवानू छे तो ये वारता आपने मानी गणाई वारतानों अभियास करेव गणाई और वारता अपनी अंदर उत्रे थिगणू वारता सुरेज जोशी नी उत्तम वारता उपईकीनी एक छे सामणिया पस्चिम्मा क्षितिच पर वादलां छवायला आता है तेथी आथमवा आवेला सुरेज नी रतुमडी आभा देखाती नौती सेहेज वादला आचा आता तेहां थी रताश नी ना नीशी लकीर गडी भर देखाई ना देखाई ने छवाता जता अंधारामा अलोप थे गई जाने कोई नागने बटकु भरी अंधार ना जेर नी कोथली ठालवी दिदी इठलवायलो अंधकार प्रभाशंकर ने पन चारे बाजुती घेरी वेलो जुओ अन नानकडा फकरामा प्रभाशंकर नामना पात्र नो प्रवेश्ट चे समय कईो छे सांजनो छे अंधकार नो छे आथम ता सूरजनी वात करी चे प्रभाशंकर वारतामा एकेवु पात्र चे जिवरुद्ध चे एटले बाईय जगत्मा परिवेश्मा शुरुष्टी मा अंधकार नू सामराज्य ठलवात उजाये चे एव रिते प्रभाशंकर न दिवसनु आथम वु एक बाजु जीवन आथमवानी वात जेनु जीवन आथमवा तरब दस्मसी रहयु है एवु पात्र आवारतानू पात्र चे मित्रो अगर्ज प्रभाशंकरे गोखलामा थी पान नी चमची लिती एक खोलीने आखो जेनी करीने जोयु तो अंदर चिम आई प्रभाशंकरे खूब कालजिती अर्धा पांना बे भाग करिया एमा नो एक भाग साच्विने चमची मामुकी दीदो अर्धा पांना प्र बहे भाग करिया अस्मुखने कईउचे ते चता डर्भु जयतो हतो जूँ वृद्धत वसे लिती जान तापन पान संता नो चाहता हौई कदाज माबाप ने ते छतां केवी रिते दिमे दिमे वृद्धोनी अवगण ना थती जती हौई छे एना संकेतो वारता मा मळे छे आ वार्ताकार मुखर रिते एल्लेके लावडली आपने एवुकेवा न थी मागता परन्तु वारता ना समग्र वारता वरण मा भावा वरण मां थी आ प्रकारना संकेतो निश्पन न थाए चा तो अर्धापान ना बे भाग करया इमानों एक भाग साच्वीने चमची मामुकी दिधो ने बिजा टुकडा पर चूनों काथो चूपडवाला गया पान मोधा मामुक्यू साथे तमा कोनी चप्ती भरीने प्रवाशनकर जै परिवेश मा थी आवेचे कवटम्बिक जै ग्णियाती परिवेश मा आवेचे ये ग्नियाती मा पान खावु पान नी डब्बी होवी घर मा आपण आपनी सामाजीक शांस्कृतिक विराशत्म एक भाग चे अनि प्रवाशनकरनी स्थितिके भी चे दिवाना प्रकाश नो एक लिसोटो आगला ओरडामा पड़तो तो तेने अजवाले खीटी ये भेरवेल कोट लेने पेहरो टोपी माथे मुकी गूटडो पाणी पेनेज बाहर निकलवानी येमने टेर वती पार्वती डोशी जीवता आता त्यां सूती तो बाहर जवानो वक खत्ता है के तरत पाणी नो प्यारो लेने हाजर रहता येवी नानी नानी गाणी वस्तु आछिल्ला एक वरस्ती येमने जातेज करी लेवी पड़ती बिजु पात्र वारतामा प्रवेशे चे कौन पार्वती डोशी पार्वती डोशी है यात नथी एकले पाणी नो साथी नो अभाव के वी नानी नानी बाबतों मा सुचवाए चे ते आपनने सर्जक अहिया सहज ताथी मुकी आपेश है पाणी माटे प्रभाशंकर पाणी यारा पासे गया आवारतानू वाक्य जुओ आ वाक्यमा आपने हम कहिशु कि वरणानू प्रासलंकार चे पाणी माटे प्रभाशंकर पाणी यारा पासे गया आने घुटडो गले उतारी ने पाछा वडता ता तियां एका एक जाने कोई ये पाछड थी एमनी कोट नी बाई जाली ने एमने रोई क्या एमना थी एका एक पूछाए गयू शुचे अस्मुख नी मा जुओ एमने कोई अट पारवती दोसी नू, जी एक वरस्ती हयात न Than आ आजसान पैमाँ चेवा पारवती दोसी जाने अटकावत होँ ये वो भनकार जी एक प्रभाशंकर ना चीतमा पारवती दोसी नी इस्मुचियो नो आ प्रारंब थेवचे, चीतमा बदू चालवाごानूमु जाते काम करवो पड़े छे त्यारे जे काम पारवती डोचे करता एक काम ने विशेनी स्मृती काम करता करता समांतर पड़े M. चेत्मा चाली रही छे इतले बोले जाये चे M. शूंचे असमुखणी मा, आपन जे समय मा वारता लखाई त्यारनी स्थिती M. आपने तिहां पति अन्य पत्नी परस्पर सम्भुधन करवाना प्रवाशंकर नी पेडी ना जे आपनी परंपरा नुपनाईया संकेत छे आजना सूरेश जोशी आजे या भार्ता लखे तो शूँचे अस्मुखनी मां एमनीक है, शूँचे पार्वती अथवा कई नवु नाम आजनुँ हशे, एवु मोडन नेम आधुनिक नाम हशे, एरिते संबुधन करशे, तो आपनने कोई वारता एना समयमा पन लई जाई छे, एरिते पन वारता ने चुवानी छे, निस्तब् आपना रस्मुखनी मां पन ती आनोता, प्रभाशंकर आंक जीनीकरीन अंधकार मां ताकी गया, आंक जीनीकरीन अंधकार मां ताकवू एटले, शूँ, स्मुरुती तरब्त सरकवू, तफकिरनो सडाको लई ने, सेज, खोंखारों खई ने, मकुजे कही ने, पार्वती, दोसी ने वाद करवानी तेव अती, मोटा दिकरा मनीशंकर ना मृत्य उपची, प्रभाशंकर गणिवार अन्यमनस्क थे जता, त्यारे गणू खरू, एमनी बाहिं खेंची ने, बोलावानी, पार्वती दोसी ने, तेव पड़ी गया ती, अन्यमनस्क थाऊ, कहीं जुद अन्यमनस्क, मोटा दिकरा मनीशंकर ना अवसान पची, अन्यमनस्क थामा ज्यारे ज्यारे रहता, त्यारे आविरिते बोलावानी, पार्वती ने, तेवती, प्रभाशंकर ने याद आएवू, जे अंधकार मा ताकी रहाचे, अने हवे जुए स्मुरूतियों फंपो से च त्यारे तो एमना डोसा डोसी घर मा आता, जमीने प्रभाशंकर नोकरिये जवानी तैयारी मा होई, एमनी टेव मुझब घुटडों पाणी पीने रसोडा नी बाहर निकलवा चता आता, परिणया पचिना बेज वरस्त थया आशे ये गाडा मा, तियां आम ज कोट ने आखिने पार्वति ये सुप समाचाराय पाता, पोते माता बनवानी छे एवा, संयुक्त कुटुम मा मरियादा जालवी ने रहवानू, बे घड़ी एकांत मेडवी ने एक बेशब्द बोलवानू पन भाग्यज बन्तू, उराते माबापने भागवत संभळावी ने आमें ते प्रभाशंकर चार्शब्द बोलवाना होई, त्यां एकाज बोली ने काम चला विलेवा मान सता, प्रभाशंकर ने चरीत्र ने रेखाव सर्च काम, प्रभाशंकर के वा आता, आम पन जियां चार्शब्द बोलवाना होई, त्यां एकाज बोली ने काम चला विल पति पत्नी सासु ससरानी सेवा करती पार्वती दांपत्य जिवनना प्रारंबना वर्षोनी वाद प्रभाशंकर नी चेतना मा चाली रिंग छे वर्तमान मा शूँचे वर्तमान मा सांज पड़ी गेए छे खोटडो पाणी पीने बार निकलती वखते के कोट पहरती वखते कोनुस्मरण थाई छे दिवंगत पत्नी नूँ पार्वती डोसे नूँ मरणायवू ते दिवसे पार्वती ये पण आमज हाथ पकड़ी ने रोकता कहेलू आज ये न जाओ तो न चाले प्रवाशंकर नित्य नियम्मा कशो भंग पड़े ते सांखी लेता नहीं ते जाणी ने वाद बगिदली नाखी ने कहेलू ना ना एतो मने अम्तुच जरा मनमा एम थेयू लो एक घुट्रो पाणी पीन पछी जाओ आथी बारणाना आगलामा कोणी आगल थी फाटेलो कोट भेरवाता उभार एजेई ने एकदम एमना थी पुछाई गयू शूचे आस्मुखनी मा कोणे रोक्याचे एमने आजे वर्तमानमा सांजे बार निकलती वक्ते कोट पहरी ने बारणाना आगलामा एमना कोट भराई गयूचे बुलाई गयू शूचे आस्मुखनी मा अनि तरत अचे एक स्मुरूती स्मराण नो एक आटो मारी नायवा चेक चक्कर मारी नायवा पुतनी पत्नी विश्यनी वात कही आपनने पन पिलो तफकीर नो सडाको मकुजे मकुजे एकले सूक आउचु तमने सांबलो जो एवो एक सम्वाद तवको संबलाया नि एटले प्रभाशंकर ने प्रभाशंकर एकला ज बोलवाला है गया शो उचे कोट फाइट्यो चेम से एमज के आउचे ने तारे तीचु तिगडू मारू, पण स्वाइद व्रो क्यां आचे अवे फाटिला कोट ने स्वाइद व्रो लईने थेगडू मारवा प्रहत्चन करता प् पार्वतिनों नाखुश थेलो चेहरो जोयो होई तेम बोल्या पण तूँच केने उशू करो वहुने मारा थी वारे वारे केवातू ना थी वारू ठीकच थिगडु मारू चुँच पचि छे कहीं थीगडु शब्द चारेक वार फरी फरी ने बोल्या ने यहमने वड़ी याद हैू वडी यहाद है आं पार्वतिनी स्वति अत्यारे आगळा मां भरायला कोट ने थीगडु मार्वा बैस्ता प्रभाशंकर नी स्मु प्रुति मां वलिपाचा पार्वती डोसी आवेचे केवा हता है ये समय हतो एक साथे त्रण चार वरस नबला गया गर खोरणा आगमा बढ़ी गया जमीन तो तसु सर्खी हती नहीं बाप गामोटूं करता बेनों ने परणावानी आथी पंदर वर्ष नी वैथीज करेक वेपारीनी दुकाने तमाकुना पड़ी का वालवा बैसी गया वर्नाक्यूलर फाइनल तो पास करेली इतले पांचेक वरस राज हुया पची आखरे बहु दूरना अजैन्या गम्मा पंदर रुप्या नी प्रात्मिक शाड़ाना शिक्षक नी नोकरी मढ़ी गर अब धुम पाड़ता पांतरीस्तो थेई गया आखरे प्रभाशन करने परणवानी एन्नू कुरता थेई परिणया पची आणू करवा सासरे गया त्यारे पार्वती जोडे जे वाद थेई ते एमने याद आवी एमने कहेलू मारी तो उम्मर थेई संसार नो ढसरडो करता म मारो तो बदो रस सुकाई गयो छे तने मारी जोडे फाव शे पार्वती ए एनी सखीये शिखवेलो जवाब आई पर हतो तमेज तो मारे मन बदू छो पचिमारे बिजाकशा निशी जरो सखीये शिखवेलो जवाब प्रभाशंकरे उमेरेलू बण अमारा घर मा तो एक सां थिगडा मारवानूच काम तारे करवो पडशे पार्वती ए उलट बेर कहेलू वारू तमे कैशो तेटला थिगडा मारी आपेश थिगडा मारता हूं ने थाको पन आजे ये क्या चै ये याकरे थाकीद ने देवागल दीवो करवाने फानस सलगावा प्रभाशंकरे दिव दिवाश्वली शोधी फानस सलगावा वारता ये समय नीचे ज्यारे संधिया टाने दिवो प्रक्टाईवा पची फानस सलगता अध्युनिक विजली दिवानोता पड़ दिवाश्वली शोधी ता एक दाबडा माथी सोई दोरो जड़े येले इने प्रभाशंकर ओटले गया शेरिना दिवाने अजवाडे येमने केटलू थिगडू मारूमू पड़शे तेनो अंदाज काडिली दो पोताने बेस्वानी गादी ने नीचे संगरेला गाबाच इथरा माथी मापसर नो एक टुकडो काड़ एक टुकडानो रंग कोटना रंग न मलतो नो तो पन येवू कपडू क्या थी लाववू मैंची आ कोटने असमुख जेटला वरस थया मिलेटरी ना सस्ते भावे काडी ना खेला कपडा माती मनिशंकर ये लई आवेलो दिकरो मनिशंकर जे दिवंगत थयो चे असमुख जेवडो थयो आ कोट घरमा सोई दोरो चे फानस प्रक् प्रभाशंकर नी स्थिति नो संकेत ये समय नी जीवन शैली कोटने वीस पचीस वरस थया आशे असमुख पर पलने लो चे तो आटलो जुनो कोट ये पाण सेकंड मा खरी देलो कोट जे आजे पन प्रभाशंकर साच्वी ना पैर जे दिवाने अजवाले प्रभाशंकर आ दोरी ने थूकती भीनी करी ने छेडे वल चड़ायो जुओ द्रश्यात्मक्ता वारता मा प्रभाशंकर गादी ना नीचे जे टुकडाओ संगरी रैखाचे येमा थी कपडा नो ये टुकडाओ ले जे ठिगडा माटे अगा आओ पार्वती नो स्वभाव आपने जोयो के चैने कहलू और संसार प्रभाशंकर मा टेकेवो हतो एक सांति ये तेर दोते हो फिल ये क्वतु का संसार मा इस निभावा मा जेटला थीकडा मारव आपड़ interfacesी मारिश नो चैने वस्तोर मा संसार सागर संसार ये थीकड़ने थीकड़ने थे डुकड़ मारवा नूचे घला इतला मां शेरी ना दिवा आगल रमता एक किशोर नी ये तरफ नजर गई थोड़ी वार सुधी तो एने प्रभाशंकर निश्फळ प्रहत्नों ने जुया करया पचि ये पासे आवी ने बेठो ये नम थे तू का दादा सुन करेशे अने भीतना पोपडा उखेड तो प्रभाशंकर ना प्रहत्नों ने जुय रेयो भीतना पोपडा उखेड तो भीतना पोपडा उखडी जिता होई ये पन संकेत स्थितिनों संकेत छे प्रभाशंकर ने ये ना तरब ध्यान गयू एटले ये मने कयू कोण छे बेटा दया शंकर नो मनू के पेला किश्वरे कयू हादा दा प्रभाशंकर ने मानवाचक संभोधन्ति पेलाये बूलाये मनू ए एटले प्रभाशंकर उच्छाती पोछे बाई मने जरा सोई मा दोरो परोवी आपने दादा एक शरत तमार वारता के भी पुडशे प्रभाशंकर हसी ने बूल्या वातो तो तारा दादी ने आवरती वच्चे थी जटकावीने मनू एक यूं ना दादा एम बानू काडो ते नहीं चाले दादी ये तमने गणी बदी वारता आओ कि दी यशे एमा थी एक को तो प्रभाशंकर हर्या येमन के वारू ठीक शे तु दोरो परावी आप उतन वारता को मनू ए जट दोरो परावी प्रभाशंकरे कापण नो टूकडो जोडी ने जेवा सूजे तेवा जेवू देखाए तेवा बख्या भरवा मैंडया वारता शरू गरी मनू एमनी पासे कुतु अल्थी विस्फारीद नेतरे एमने जोई रयो एमनी पासे बैठो प्रभाशंकरे कयू गणा गणा वरस प क्वेलानी वाद छे त्यारे एक राजा हातो एने एक राजकुमार राजकुमार नो नाम चिरायू बालपनधि जे भारे फूटडो जू वार्ता मां वार्ता शरू थे। मीत अरज देखाए दादधा किराई औने राजा वार्ता शरू केले। जी एने जुए इतो एना पर वारी जाए एकलो फूटडो युवान मोटो थतो गयो एम देखावडो थतो गयो एम जोई जोई ने राजा आने राणी नी आखमाती आसु वही जाए मनुए कईउ एतो केवी ने वाई नी वाद आटलो फूटडो रूपाडो दिकरो अने राजा राणी नी आखमाती आसु वही जाए आँ भई एवो रूपाडो अतो ते थी एने जोईने राजा राणी ने थतो के आवी कंचन सर्खी काया एक दीवस करमा शे आजे अमारो दि पाड़ो रहे तो के वो सारो यहां पची प्रभाशन करे वात आगण चलावी आम महिना वित्ता जाए छे वरस वित्ता जाए छे राजकुमार शोड़ वरस नो थयो राजकुमार शोड़ वरस नो थयो यह वरस गांट वुजववा नी आवी दाम दूम थी वुजवेई यह वकते राजा ने काने वात पहुंची कोई यह कहयो के राजदानी मां कोई मोटा चमतकारिक पुरूश आईवा छे शिद्ध पुरूश ने नगर नी बार मोटा थालमा फळदरीने पूछू महराज अमारी एक इच्छा चे पूरिकर्षों शे च्छा चे बोलो अमारो एकनुएक राजकुमार जे सदा फुटडों ने फुटडों जुवान रे यह वी अमारी इच्छा चे एम चारू एक वार विचार करीलो महराज अमितो दिवस रात आज वातनू रटन करिये चीए अमारे हवे आमा जाजो विचार करवा पणू काई चे नहीं सिद्पुरुषे करवायू वारू हुँ एने माटे एक चमतकारी रेश्मी वस्तर आपुछू ते एने कदी शरीर थी अलगू करवू नहीं ए वस्तर ज्यां सुधी एना अंग पर रेशे त्यां सुधी काल नी एनी पर कोई असर थशे नहीं एनी काया सहज पण करमाशे नहीं सिद्पुरुषे राजाराणी ने रेश्मी वस्तर आपुवानी वात करी ए वस्तर ज्यां सुधी तमारा कूँवर ना शरीर पर रेशे त्यां सुधी एनी काया करमाशे नहीं राजाराणी तो खुश थे गिया असाम्बली ने अरग्यला थे गिया पन कोई पन सिद्धी नी साथे एनी जवाब द्यारियो आवती होई छे एतले जहेज खुश थेला राजाराणी ने तरत सिद्ध पुरूशे कईओ एक वाद छे जो तमारा बेमा थी कोई ने एने विशे सेज सर्खोपन खराब विचाराव शे तो इवस्त्रमा काणू पड़ शे पचिये मोटूने मोटू थतु जशे त्यासुदी काल नी एकले समय नी कोई असर नही था एव निव बेमा थी एक कैई ने विशे खराब विचार आवे तो वस्त्रमा काणू पड़ शे एक काणू पड़ शे आसाम्मले राजाराणी ना मोटा पर चिन्ता थे पड़ पचि राजा आए की तुक अमारो वालो द चे सांधी ना शकाए सिद्व पुरुष के ओ सांधी तो शकाए पड़े विकट काम चे जो सांध्वा नी वारता वी प्रभाशंकर कोट ने थीगडु मारवा बैठा चे थीगडु मारवा विशी नी वारता वली एम नमन मा चाले चे जे पिला मनुने के चे तो चीरायूने जी वस्तर रेश्मी पेरा विश्व एश्यू सांधी नहीं सकाए सांधी तो सकाए पन ए सांध्वा ने माटे जेतला टांका भरवा पड़े ते टला वरस कोई आपी देवा तयार थाए ते जेने सांधी शके चिदपुरु शकायों ये वस्तर येवू चे ते चे माना जेत जेतला टांका भरवा पड़े तला वरस दानमा आपी शकोँ जुए वड़ी एमा एक बीजी शरस्त बीजी एक शरत चे ये बधा वर्सो आपनारे ये वर्सो दर्मियान कशू पाप न करिवा जुए तद निश्क कलंकी जे हो जेने कोई कलंक न करिवा ते मानस जा वस्तर स सांधी शके है राजा राणिये विजिचारियो थोड़ी कवार पच कीदो हशे अमने बदी शरत मन जोर्च वस्तर आपी दो सिध पुरुशे कई हजी एक बार विचार करी ले जो जो एना वस्तर मा चिद्र पडशे जेवू चिद्र पडशे पसार थेला तमाम वर्सो नी असर एना शरीर पर थशे औने ज्या सुधी ए सांधी नहीं लेवाई त्या सुधी ए धीमे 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 गड़ातो जशे एनु शरीर गड़तो जशे हाँ पने ज्या सुधी एना शरीर पर ए वस्तर हशे त्या सुधी ए मर्शे नहीं घचबनी बाच्चे राजा राणिन थ लोब जागे ने इतले विचार शक्ती क्षिन थाई जाई वदू विचायर्या वगर थोड़ीक चिंताने वदू पड़ता उत्सा साथे वस्त्र लई गया रेश्मी वस्त्र पेरावानी रिच्चर नी विधी करी कुमार ने पेरायू राजपुरो इतना आथे वस्त्र पेरावणी आको विधी थयो वन्मेपुशू पची पची शू थयो प्रभाशंकर बख्या भरता भरता बोल्या अवे बख्या भरवानू चालो जे वर्शो न वरस विति गया राजा वृद्य थया राणी वृद्य थया पन चिरायू तो एवो न एवो फुटडो सोल वरस न जुवान एवो न एवो रयो राजकोवरी न परने सैज मोटी उम्मर नी था एटले एने छोड़ी दे त्या बीजी राजकोवरी ने परने एनो कोई पारत न रयो एक पची कोवरी ने परने मोटी था एने छोड़ी दे को ते तो एवडो न एवडो रयो एक दि जिवस राजा आने राणी व्रुद्ध राजा राणी लपिला चीरायूना माता पिता जरुखा मा बैठा आता त्या पासे थी कोई नूँ है फाट रडवू संब्लायूं एमने जोयूं तो राज कुमारे तर छोड़ीली राणी ज रडती हती राजा ब उदास्थ ही गया आतन प्रमाने काणू पड़िव रेश्मी वस्त्रमा काणू पड़ता नी साथेज पसार थेला वर्षो नी असर समय नी असर चिरायूना शरीर पर पड़ी एकायक ते वृद्ध थेगयो एना शरीर पर नी चामडी जुली गई एना शरीर पर दूस्ता गाव उब्राय उठ एना जुईने लुको मौ फेर वी नासवा लाई गया चिरायू तो पड़तो आथड तो राजा राणी पास आयवन कर गरी पड़ेव मने बचाओ मने बचाओ मने बचाओ राजा राणी नी आख माथी चोधार आशु वहवा लाई गया राणी एना खोले लिधो भाटेला प्रेश्मी वस्त्रने थिगडू दिवा बेठी इबक्या भरे पन वस्त्र तो संधाई नी पची राजा राणी पाप मुक्त थोड़ा हांता पची तो राजा ना दरबार यूए प्रहत न कर्यो पन फोगट असंसार मा पाप मुक्त कौन होई एकले दीवसे दीवसे एने सांथ वा जेट ना कलंक वगर ना वरस कोनी पासे होई राजा आने राणी तो कूर नी आद्रशा जुए ने मरण शरण थया पची तो चीरायू निकली पडेव मनु ये पूछू पन एने वस्त्र उतारीन फेंकी केम न दिदू प्रवाशंकर बोल्या एने वो लोब करोने के कदाज कोई सांथनार मड़ी जाए तो जुवानी पाची मड़ी जाए लोको कहे छे कोई वार रात ना अंधारा मा लथडते पगले कोई साव कखडी गये लोडोसो चित्रे हाल दशामा आवी ने आंगने उभोरे छे बोले छे थिगडू मारी आप्षो पछी सेज रा जुईने उभोरे छे जवाब नो मड़ता आखरे चालो जाए चे मनू विचार मा पड़ी गयो थोडी वार सुधी कशु बोल्यो नहीं पछी कशोक विचारा आउते एनी आंग चमकी उठी ने बोल्यो दादा तमे तो मोडे सुधी जागता ओटले बेसी रोचो तमने जो कोई वार देखाईं तो मने बोलाव जो आपने बे मली ने एनू उरेश्मी वस्त्र उतारीन फेंकी देईशू पची एने रखडवानू तो मटचे खरूने प्रभाशन करे हा कयो मनू संतोश पामी ने उपो थे चालत्यो गयो एना तरफ जोईरे एला प्रभाशन करे गड़ी भर स्थीर थेईने बैसी रहा पची बखियो भरतां सोई आंगली ना तेरवामा खुपी गई इटले सोई दोरो काठी ले ने उपा थेया घरनी अंदर ना अंधकार मा अलोप थेई गया जीवन सुध्या नो एक पड़ाव सोई आंगली ना तेरवामा खुपी जाए अने अंधकार मा प्रभाशन कर नो अलोप थे जेऊ निर्मम जीवन नो वास्त थीगडु मारवा नो प्रभाशन कर नो प्रयत्न अने थीगडु मारवा माटे कोई पुणिय शाली आत्माने श जोध्वानो चीरायुनो प्रयत्ना संसार्ना वस्त्र ने थेगडु मारवा निवाद प्रभाशन कर वरुद्यत्व स्विकार इली दुछा इले प्रभाशन कर अंधकार मा अलोप थाई शके चीरायु पासे चीवन नो एक जुदो जिन्धकार छे अन मनु जुओत मैं मुख दय उबाळक येने तरच्शू प्रश्न थाई चे कि येने पेलू वस्त्र उतारी ने फेंकी दिदू केम नहीं चीरायुने लोब चे कि आवस्त्र सांधनार कोई माली जाशे लोब येने बटकाव आपे चे मनु पासे उकेल चे कान के मनु पासे निर्दोष चे जिट्ला वर्षू नातिक ये दानमा आपी शके और कोट सांधि सके संभव शे के मनु कोट सांधि होट सांध़ निर्दोष शक्या हात wys üzाट मनु पासे चेरायुणू वस्त्र नथी पंड मनु येवो उकेल न ती आप तो के चेरायु आवे तियार मने बोलाव जो येनू जीर्ण थेली काया ने फ्हेंकि दीवानु जीर्ण थेली काया ने फ्हेंकि दीवानु परवती दोसी होई तो पन रज़णी गयेला आस्तित्वने एक समय एवो आवे छे कि एकला पड़वानु आवे त्यारे जाते थिगड़ा मारवाना होई छे थे थिगड़ू मारवा माटे खबे खबा मिलावी ने जीवन साते खुब काम करियू छे जीवन मा सध्यारो आवे पोचे एपन एक तबक को आवे छे अने थाकी जाए छे तेर्या जीवन मा नथी होती अने कोई एवो पूणिय शाली आशन सार मा क्या थी मढवानों के जे रेश्मी वस्त्र ने इतला टांका भरी आपे इतला वर्शोदान आपे ते पेलू रेश्मी चमतकारिक वस्त्र सुन मारवाना प्रयोत्ने करे इरेश्मी वस्त्रों ने होई के पसार थायला वर्शों ने होई कोट ने थीगडू मारी शकाई चे जीवन ने क्याई अठकावी शकातू न थी जीवन ना वहता प्रभामा छेल्ले एक मुखाम आवे चे व्रुद्धत वचे अने दरीक मनुष्य आ नियती चे एने एक समय ओव आवे चे के पाणियार जही ने जैतेज पाणी पिवाणू हाई चे फाट ही गय ला वस्त्रने जाते थीगडू मारू मारवानो हाई चे जाते जीवन watching पसार क्रवानी चे चिरा नो नी वारत इमनुष्य नियती निवारता चे अदेहे नामनू वस्त्र जीरण थे जवानू छे एने थिगडां मारवाना कोई प्रयत्नू कारी फाववानी नथी। परन्तू एनू पने एक अंतिम स्थान होई छे जियां बधाये जवानू छे त्यां तेने पन जवानू छे। इतले आ जगत्मा जेटला चीरायू पोते क्यारे विरुद्यत्व आववानू नथी एम भटक्या करे छे। तेमने एक वाद सांकेतिक रिते समझवाने होई छे के अस्तित्व नामना वस्त्रने ठीगडू मारी शकातों नथी। अने फाटेला वस्त्रो लईने पटक्वान वार्त नथी। इतले मनुष्य नियती नी आ करोण वारता, मनुष्य नी नियती नी आ करोण ता सांकेतिक रिते चीरायू नी वारता द्वारता द्वारा सुचुआई छे। ठीगडू वारता मां प्रभाशंकर मनु ने वारता केचे। वारता सांभण नार तरीके मनु छे। एक मुग्दवईनो नायक जेने एकली समझ छे। किशोर ने। जीवन शूचे खबर नथी, मृत्यूचे खबर नथी। पन एकली खबर छे। क्या आवस्त्र जीर्णा मनु नी अंदर रहे लिया समझ एक निर्दोष बालक ना मनमा रहे लिया समझ एक जीवन नू वास्तम छे। इतले सर्चेक आई वारता केहनार प्रभाशंकर दवारा, वारता सांभण नार मनु दवारा, और चिरायू जिवा पात्र दवारा आपनने अस्तित वनू एक सरस मजानू रहश्य एनू कारोणिया सुंदर रिते आस्वाध्य रिते समझावे से। खुब खुब आबार आपनो आप वारता आप सव वाच्चो एवी इच्छा साथे एवी अपेक्षा साथे दन्यवाद आबार